तो आज के इस वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं Microsoft Access के बारे में किसके बारे में Microsoft Access के बारे में तो computer के जो questions यहां पर आपको जो यह आई टी किरा रहा हूं तो उसमें से Microsoft Access भी आपका एक बनता है और देखने को मेरे सकता है कि आपको यहां से extension पूछ ले यहां पर जाओ extension भी पढ़ेंगे और queries भी पढ़ेंगे इसको ध्यान दे जगा एंट टेलिग्राम को जोईन के जगा लिंक उसका description box में आप टेलिग्राम को कर सकते हैं तो टेलिग्राम पर आपको हर एक notification मिल जाती है यहां की जो पीडियर आपको पीडियर लेक्टर की वह आपको वहां पर मिल जाएंगी तो अभी चलते हैं Microsoft Access के बारे में बात करते हैं सबसे तो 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 Microsoft Access एक database management system है ठीक है जिसको जाओ Microsoft दोना डैवलप किया गया है ठीक है इसमें इसमें आपका जाओ रिलेशनल डाटा बेस इंजन यहां पर है यहां पर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस यहां पर देखने को मिल रहे है और यहां पर कुछ आपको यहां पर यहां पर यहां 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 याद रखिगा अब देखेंगे मैंक्रोशॉफ्ट एकस्स के दॉफ्ट किया गाए और यह इसका इनश्चर रिलीज देखने को मिल था आदेके माइक्रोशॉफ्ट एकस्स जो 2021 है जिसको हम अभी रन कर रहे हैं ठीक है वह आपका विंडो स्टैन में जायो रन होता है याद रखेंगे कि जो आपका 21 का जो Microsoft Access है MS Access है वो किसमें रन होता है Only Windows 10 में आपका Access वो होगा याद रहना है अब देखे Microsoft Access जो रिटन है वो आपका C++ Language में जाओ आपका रिटन है बैक एंड लेंग्विज में आपका यहां पर रिटन किया गया है इसको भी ध्यान देजगा आप सिंपल ध्यान देजगा कि जो database है जो MS Access database है यह क्या है एक Logically और Related है और Similar data है ठीक है collection है यह आपका एक तरह से Logically और Similar data का collection यहां पर देखने को मिलता है ठीक है और उस database store को हम जाओ एक स्पेसिफिक परपस के लिए जो और्गनाइज करते हैं वहां से इनफोर्मेशन को हम गैदर करते हैं उसको जाओ यूज करते हैं database store में से यादर रखेगा तो देखिए Microsoft Access क्या है एक तरह से एप्लिकेशन है इस एप्लिकेशन और यह क्रियेट करता है एक तरह से database तो MS यहां पर लिख सकता हमें MS Access creates creates database creates database इसको ध्यान देजेगा ठीक है और एक तरह से यह relational database management system भी है याद रखना है MS Access is a relational database management system यह आपको ध्यान देड़ा है अब यहां पर ध्यान देजगा Microsoft access store data in its own format based on the access database engine फॉर्मलरी फॉर्मर्ली जाट database engine याद रखो Microsoft क्या करता है Microsoft access क्या करता है यह data को store करता है अपने format में ठीक है जो कि उसका base होता है access database engine के उपर जिसको हम जाओ पहले database के ना इंजन के नाम से भी जानते थे याद रखो access database engine database इंजन इसको हम जाओ पहले क्या बोलते थे जापर MS access जाओ अपना data जाओ store करके रखता था आप देखिए आपर MS access जाओ एक तरह से इंपोर्ट भी करता है और एक तरह से वह link भी कर लेता है आपका data store से directly याद रखना है आप यहाँ पर देखिए MS access यूज़ डैवलप application software by some software developers data architects and power users तो MS access को हम किसली यूज़ कर सकते हैं आपका application software को बनाने के लिए software को डैवलप करने के लिए data architects उसका यूज़ करते हैं याद रहेगा तो देखिए Microsoft access आपका Microsoft डैवलप किया गया नमंबर 1922 में में इसका जाओ पहला इनिश्यर रिलीज रिलीज रहा था Windows 10 में 2021 में जो आई थी Microsoft access वह Windows 10 में चलती है Microsoft access बेस्टी प्लस प्लस लैंग्वेज़ पे याद रखना है Microsoft आपका जो access है वो स्टोर करता है डाटा को और access डाटाबेस इंजन बेज उसमें ठीक है जो किसको पहले जाटाबेस इंजन भी बोलते थे इसको ध्यान देजाए यहाँ पर आपको टॉप कोश्चन मिल रहे हैं आपको यहां से आपको टॉप 10 कोश्चन से आपकर देखने डाटाबेस है विंडोस का जिसका हम फर्स्ट मार्केट मास्ट मार्केट डाटाबेस प्रोग्राम यहां पर जायो बोल रहे हैं याद रखेगा कि Microsoft जो access है MSX जायो एक कम्प्लीट टैकिंग अप्लिकेशन है इसमें कुछ प्रीदिफाइं टेबल से पॉर्म से रिपोर्ट अबमोस को हम ज्यों जो अपन कैसे करते स्टार्ट कैसे करते हैं तो दिखें आपने स्टार्ट बटन बाना है स्टार्ट बटन दबाएंगे तो आपका और प्रोग्राम का ऑप शन कुलेगा और प्रोग्राम का यह खुलताा है तरह को Microsoft Office FE खोलना उसमें Microsoft Office Access दो जार स्थार्थ या दो जार इक्स यह खोल सकते आप तो एंड आपका जाओ यह खोल जाएगा Microsoft Access याद रखो आप देखें जो extension होती है MS Access में सोरी Access Success की जगा Access की जगा MS Access में वह आपकी .acctdb होती है ठीकि एक्सस डाटाबेस को बोला गया तो very important यह question बनता है कि आपका extension क्या है MS Access में ACCDB आपकी जो MS Access में extension देखने को मिलती है अब दीखें MS Access includes a collection of database templates such as assets, contacts, events, faculty, marketing projects and students देखो MS Access की templates क्या-क्या है MS Access की templates क्या-क्या है assets से assets क्या होता है कि मानलों जैसे आपको जाओ complete track करना है assets को ठीक है detail चाहिए honors की जिन्होंने assets जाओ खरिदे है या shares क्रिदे है तो आप यहाँ पर MS Access का use करते हो तो यह template यहाँ पर देखने को मिलती है है आपको assets की contact क्या है कि आपको जाओ information चेप पीपल की आपने जाओ उसको manage करकर रखना है तो contact है database बन जाएगा ना वो ठीक है event क्या है कोई meeting है या कोई अच्छ से तो आपका event अनेवारे सरे में तो आप उसको track करना है ठीक है जाओ कि सीर्फ करते हैं एक तो यह उसको Based करना है आफ क्लेंडर कभ है टीवाब करते हैं अच्छे से तो वहाँ प ermes टाटाब बेजब्टा यूज़ तोटैक्क करने के लिए डिलीवरी हुई है वेंदर से उसकले है का यूज करते हैं ट्रेल करते हैं ट्रेंट का एक ट्र nei को ट्र एक स्टूडेंस के लाइस के नाम तो यहाँ पर कर जाओ dalam M ant एक्सस डाटाबेस में यह टेंप्लेट्स आपको देखने को मिलते हैं तो टेंप्लेट्स इन मार्केटिंग प्रोजेक्स अब देखें डेबल प्वेरी जिस रिपोर्ट एंड फॉर्म्स यह कंपोनेंट्स है Microsoft XSK याद रखो MS XSK कितने components है four components है कितने four components याद रखेगा कौन सा है table है दूसरा कौन सा है queries है तिसरा कौन सा है reports है चौथा कौन सा है forms है याद रखेगा देखे टेबल में हम क्या करते है stores the data in your database in your database हम अपने database में जाओ data को store करता है वो टेबल है queries क्या है कि हमको जाओ जो data हमने store किया है tables के अंदर कुस्ते information चाहिए तो हम queries लेंगे queries लेंगे याद रखेग रिपोर्ट रिपोर्ट ठीक है यह data को print करने के लिए अलोग करता है जो कि बेस्ट टेबल के पर जो क्रेट के गई है यूजर्स के ज़रा आप फॉर्म्स क्या है ठीक है फॉर्म्स यह है कि हमने अगर टेबल में एक इजी वे में जाओ डाटा को एंटर करना है एड करना है ठीक है हम वह पर editing करते हैं डाटा की तो वह forms है क्या है वह forms है तो MS Access में चार components है कौन-कौन से है table queries report and forms ठीक है are the components of MS Access अब बात करते है queries की सबसे पहले हम यहाँ पर queries की बात करेंगे queries लिए में यहाँ पर जाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर देखिए five types की queries है कितनी है five types की queries है पहली कौन से है select दूसरी parameter क्योरी किसी cross type क्योरी चौती action क्योरी एंड पांची sql query query देखिए अगर हम select क्योरी की बात करते है पर फस्ट query है आपकी ms access की ठीक है most common type of query most common type of query इसको बोलते हैं select query को याद रखेगा यह retrieve करती है data को एक से दूसरे table में और display करती है record set को data sheet में select query अब देखे parameter क्योरी क्या होती है ठीक है एक तरह से यहाँ पर जाओ एक specify region जाओ किया गया है results जो sales की result है उसके लिए ठीक है यह define करते query को क्या करते है define करते क्योरी को ठीक है याद रखना है अब देखेग क्रॉस टैब क्योरी आपकी तीसरी query है ठीक है यहाँ पर जाओ हम यहाँ पर रोज और columns में जाओ heading पनाते हैं और उनको अरेंज करते हैं record set को उसको arrange करें आपर record set को action query में मतलब क्या है यहाँ पर जाओ हम create करें new table को और यहाँ पर change कर रहा हम existing table go to action query है SQL query SQL query का मतलब क्या है एक तरह से एडवांस क्यूरी आप यहाँ पर बना रहे है एडवांस क्यूरी हम यहाँ पर बना रहे है ठीक है SQL statement को हम यहाँ पर जाओ create यूज करने के लिए यह आपको ध्यान देना है तो एक्सेस किसका पार्ट है Microsoft का पार्ट है 1992 में एक्सेस आया था उसके एक्सेस टीबी है यह आपको ध्यान देना है ठीक है इसको आपने ध्यान देना है तो यह था आज का लेक्चर अभी के लिए फिला लेतना ही है कोई भी आपको जाओ डाउट हो आप मुझसे जाओ टेलि को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो थैंक यू एंड हैवर नाइस टेइग